चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की Trakin auto news number nineteen. नया हफ्ता है, जबरदस्त खबरें लेके आया हूं आपके लिए। वैसे it is going to be extremely busy week. Trakin Tech के ऊपर, Trakin Auto पर भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आने वाला हूं। लेकिन दोस्तों चालू करते हैं ऑटो की खबरों के साथ। जी हाँ, सबसे पहले तो एक गवर्नमेंट ने दो तीन चीजें जो बताई है, नई रूल्स जो लेके आए हैं बहुत अच्छे हैं, स्पेशली सेफ्टी के लिए। जी हाँ, अब उन्होंने कहा है कि हर एक नई कार जो अप्रैल फर्स्ट से बेची जाएगी उसके अंदर airbags compulsory है। आगे के साइड के नहीं होंगे तो भी चलेगा, बट अप्रैल फर्स्ट से दो एयरबैग्स आगे passenger seat and driver seat के लिए they are compulsory. Every car has to, नई नई कार जो भी बेचेंगे वो होनी चाहिए। And I think it is a great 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 move. दूसरी बड़ी खबर दोस्तों, गवर्नमेंट scrappage policy बजट के समय उन्होंने अनाउंस किया था, अब डिटेल्स आ रहे हैं धीरे धीरे। अब गवर्नमेंट ने यह कहा है कि अगर आप नई कार लोगे और पहली वाली स्क्रैप कर दोगे तो नई कार के ऊपर फाइव परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा। इसका मतलब आपने समझिए दस लाख की कार ले ली, पचास हजार रुपए आपको डिस्काउंट मिलेंगे अगर आप स्क्रैप करते हो आपकी पुरानी कार तो। And I think that's a great thing. वैसे दोस्तों अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो, पहली बार auto news देख रहे हो, सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम एक नया वीडियो Trakin Auto पे अपलोड करते हैं। वैसे दोस्तों मैंने आपको बताया कि ये जो सेमीकंडक्टर चिप्स है उसका शॉर्टेज की वजह से कार इंडस्ट्री पे बहुत ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है। अब दूसरी खबर ये आ रही है कि कार फोम, कार सीट जो होता है उसकी जो फोम है उसका भी डिमांड, डिमांड तो नहीं, सप्लाई जो है बहुत कम हो रहा है, बहुत ज्यादा शॉर्टेज है और जिसकी वजह से it might happen कि कार जो मैन्युफैक्चर फिर प्रोडक्शन जो कार्स का है वो कम हो जाए। सो यस, दो चीजें अब प्रॉब्लम में आ गई है। I don't know कितनी सारी और चीजें होने वाली है, लेकिन twenty twenty one is going to be a tough year. वैसे एक बात बोल दूं दोस्तों कि twenty twenty one tough year है, लेकिन बहुत सारे लोग अभी भी कार्स खरीद रहे हैं। सिर्फ इतना ही है कि पेट्रोल और डीजल वाले जो कार्स या बाइक्स है वो नहीं खरीद रहे हैं, वो खरीद रहे हैं C N G and e vehicles, which is a big news. जी हाँ, महाराष्ट्र में दोस्तों अगर मैं बताऊं आपको टू व्हीलर्स के बारे में, three hundred seventy five percent से C N G two wheelers increase हो गए हैं पिछले तीन महीनों के अंदर। जी हाँ, स्काई रॉकेट पेट्रोल के प्राइसेस हो गए हैं तो ऑब्वियसली यही होने वाला है। C N G and electric vehicles भी कुछ थर्टी परसेंट से बढ़ गए हैं सिर्फ एक दो महीनों के अंदर। So I am happy, I am really happy कि लोग धीरे धीरे क्लीनर फ्यूल की तरफ मुड़ रहे हैं। हमारा एनवायरनमेंट हमें thanks कहेगा, that's for sure. वैसे अच्छी लगती है दोस्तों auto news, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एक, एक घंटे के अंदर कमेंट कीजिए, you know what happens. बात करते हैं ऑटो फैक्ट के। क्या आपको पता है दोस्तों कि एक जब कार मैन्युफैक्चर होती है उसमें से पचानवे परसेंट जो चीजें होती है वो पुराने कार्स के रिसाइकल्ड पार्ट से होती है। जी हाँ, इसका मतलब एक कार जब आप स्क्रैप कर देते हो तो पचानवे परसेंट उसके अंदर जो चीजें हैं वो रिसाइकल होती है और फिर नई कार्स बनाने के लिए उसे इस्तेमाल किया जाता है। That's a great news, that's a great fact, isn't it? Like दुनिया की सबसे बड़ी दोस्तों इलेक्ट्रिक स्कूटर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो होने वाली है वो इंडिया में होने वाली है। यस, पाँच सौ एकड़ में ओला ने प्लान किया हुआ है कि उनकी जो ई स्कूटर जो है उसका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट होगा एंड हर दो सेकंड में एक नई ई स्कूटर बाहर निकलेगी ओला की। My goodness, मतलब no it it is a big thing दोस्तों। चाइना बड़ा है बहुत मैन्युफैक्चरिंग कंट्री, मतलब सबसे ज़्यादा उधर होती है और इंडिया ने सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी क्रिएट करना, I think it's a big thing. वैसे ओला की जो ई स्कूटर है दोस्तों जून से आने वाली है, लॉन्च करने वाले हैं। So I am looking forward to it, क्योंकि उसके जो पिक्चर्स हैं वो भी आ गए हैं and I like it, I like it. Ather four fifty X को कंपटीशन डेफिनेटली मिलने वाली है। वैसे दोस्तों एथर फोर फिफ्टी एक्स के कंपटीशन में और भी बहुत सारे स्कूटर्स आने वाले हैं, इलेक्ट्रिक स्कूटर्स आने वाले हैं और उसमें से एक होने वाला है जीहो का, जो सब ब्रांड है सी एफ मोटर, ये चाइनीज कंपनी है सी एफ मोटर, उसका सब ब्रांड जीरो है, जीहो है और उसके ई स्कूटर्स भी लॉन्च होने वाले हैं। इनफैक्ट सी एफ मोटर्स के बहुत ही बड़े प्लान्स हैं इंडिया में। उन्होंने कहा है हर छह आठ महीने में हम एक नया प्रोडक्ट या फिर एक नया व्हीकल हम इंडिया में लॉन्च करने वाले हैं। Not bad, not bad. So electric, मैंने पहले भी बताया मेरी auto news में दोस्तों कि twenty twenty one is going to be turning point. जी हाँ, पेट्रोल डीजल वगैरह के जो व्हीकल्स हैं कम होने वाले हैं, electric C N G cleaner fuel के जो व्हीकल्स हैं वो बढ़ने वाले हैं और ऐसे ही दिख रहा है, प्लान्स देख के तो यही लग रहा है। बात करते हैं कार्स के बारे में। जी हाँ, स्कोडा रैपिड, ये भी C N G व्हीकल टेस्टिंग दिख रहा है। मतलब अभी स्कोडा का जो रैपिड ये कार है, सेडान है, ये अब सीएनजी टेस्टिंग में चली गई है। इसका मतलब ये भी बहुत ही जल्दी C N G based Rapid launch करने वाले। उतना ही नहीं, जो स्कोडा के एग्जीक्यूटिव है उन्होंने कहा है कि हम इस साल इंडिया में चार नए स्कोडा के कार्स लेके आने वाले हैं। Not bad, not bad at all. Spy photos आ गए हैं दोस्तों जीप के सेवन सीटर एसयूवी के। यस, ये भी लेके आने वाला है। आपको तो पता है, मैंने पिछले auto news में बताया था कि ह्युंडई उनका अल्काजार ये सेवन सीटर प्रीमियम एसयूवी लाने वाला है। अब Jeep Compass based seven seater premium S U V Jeep की तरफ से भी आने वाली है। और अगर आप फोटो देखोगे तो बेसिकली जीप कंपास को लोगे और उसे इलोंगेट कर दोगे, वैसे ही कुछ दिख रहा है स्पाई फोटो से। तो अब आने दीजिए, उसके बाद देखेंगे। लेकिन सेवन सीटर मतलब एक जगह पे ईवी वगैरह भी बहुत बढ़ रहे हैं, दूसरी जगह पे ये जो एसयूवीज है सेवन सीटर वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और आपको पता है सबसे ज़्यादा गैस गजलिंग जो होते हैं वो है यही सेवन सीटर, बड़े बड़े फॉर्च्यूनर, एंडेवर, ये सब। वैसे दोस्तों एसयूवी के बारे में बात, बड़े एसयूवी के बारे में बात कर रहे हैं, छोटे एसयूवी के बारे में बात करते हैं। कॉम्पैक्ट, फरवरी में पता है आपको सबसे ज्यादा बिकने वाली कौन सी कॉम्पैक्ट एसयूवी थी? विटारा ब्रेजा। जी हाँ, मारुति सुजुकी विटारा ब्रेजा जो है सबसे ज्यादा बिकने वाली है। सेकंड नंबर पे वेन्यू है, थर्ड नंबर पे सोनेट आई थी।
आई है फरवरी में। जी हाँ, सो या पिछले छः आठ महीने से यही तीन जो है सबसे ज़्यादा कॉम्पैक्ट एस यू वी बेचे जा रहे हैं। और दोस्तों मिनी, जी हाँ, मिनी की थ्री डोर कार की फोटोज आ गए। फोटो नहीं, स्पाई फोटोज हैं, आगे से कैमोफ्लेज वगैरह लगाया हुआ है। लेकिन आप कहोगे थ्री डोर, जी हाँ, ये बेसिकली कूप है, दो डोर्स साइड को होते हैं, एक डोर पीछे की तरफ होता है। दिखने को it is looking crazy good. जी हाँ, एकदम स्पोर्टी दिख रही है, अर्बन क्रूजर जैसे लग रही है। अच्छी है, लेकिन पैंतीस चालीस लाख की होती है मिनी कूपर। जी हाँ, so yes, it is also coming very very soon, launching very soon, क्योंकि टेस्टिंग चालू हो गया है। और दोस्तों हीरो की one six Xtreme one sixty R, इसकी हंड्रेड मिलियन एडिशन जो है, ये सिग्नेचर एडिशन है दोस्तों, ये उनके वेबसाइट के ऊपर लिस्ट हो गई है। एंड आपको तो पता है क्योंकि हीरो ने सौ मिलियन, कितने, दस करोड़, जी हाँ, उतने जो व्हीकल्स हैं अभी तक बेच दिए इंडिया में, इसके लिए वो सिग्नेचर एडिशन लेके आ रहे हैं वन सिक्सटी are की। सो बहुत ही जल्दी लॉन्च होगी, वेबसाइट पे आ गई है, इसका मतलब ऑब्वियसली फिजिकली भी बहुत जल्दी आ जाएगी। चलिए दोस्तों, auto news इस हफ्ते की नहीं, इस दिन की नहीं, इस दिन के इस हफ्ते की पहली auto news खत्म होती है इधर ही। I hope you like it दोस्तों। बहुत रिसर्च करना पड़ता है ये सब अच्छी अच्छी खबरें आप तक पहुंचाने के लिए, और इसीलिए अगर आपको अच्छा लगता है और आपको हमारा मोराल बूस्ट करना है तो लाइक करना मत भूलिए। अभी तक भूल गए होंगे सब्सक्राइब करना, वो भी कर दीजिए। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो तक keep tracking and drive safe.